In this module we are going to study assumptions of consumer preference ordering. Consumer preference में कंज्यूमर अपनी प्रेफरेंसेस को रैंक करता है, ऑर्डर करता है। वो क्या वजूहात होंगी और वो क्या फैक्टर्स हैं जो हमारे कंज्यूमर को अपनी प्रेफरेंसेस ऑर्डर करने में मददगार होते हैं। अगर हम देखें तो हमारे यहाँ कुछ प्रेफरेंसेस मौजूद हैं और वो प्रेफरेंसेस जो हैं अगर हम देखें तो उसमें पहली है कंटिन्यूटी, दूसरी है strict convexity, differentiability, risk aversion, completeness, transitivity, reflexivity and non satiation. अगर अब हम इनको डिटेल से देखें तो जो इसमें हमारी जो तीन ऑब्जर्वेशंस हैं या तीन अजम्पशंस हैं, अगर हम सिर्फ उनकी बात करें तो जिसमें हम अगर कहें कि स्ट्रिक्ट कन्वेक्सिटी, डिफरेंशिएबिलिटी, रिफ्लेक्सिविटी और ट्रांजिविटी, ये हमारी बेसिक में आती हैं और वो बेसिकली प्रेफरेंस ऑर्डरिंग को एडजस्ट करती हैं। जो बाकी हैं वो उसकी फर्दर नेचर और शेप ऑफ कंजम्पशन बिहेवियर के लिए जो उसका कर्व है उसको एक्सप्लेन कर रही होती है। अब कंज्यूमर प्रेफरेंस ऑर्डरिंग की जो हमारी पास पहली हमारी अजम्पशन है that is the completeness. अब यहाँ कंप्लीटनेस से मुराद ये है कि जो कंजम्पशन बंडल है जिसमें वेरियस कमोडिटीज़ हो सकती हैं, और हमने अगर उसको हम यहाँ पे कहा कि एक पेयर है जिसमें हमने एक बंडल को एक्स प्राइम दिया है और दूसरे बंडल को एक्स डबल प्राइम दिया है। अच्छा, यहाँ मैं एक बात आपसे कहना चाहूँगी कि बहुत सारी बुक्स आपके लिए रिकमेंडेड होती हैं, तो उसमें हम देखें तो कई दफ़ा आपके लिए ऑथर इस्तेमाल कर रहा होता है बंडल ए, बंडल बी, कभी एक्स कभी वाई। तो आप इन चीज़ों से कंफ्यूज होने के बजाय उसके एक्चुअल मीनिंग्स पे जाएं। ये बेसिकली सिंबल्स हैं जो सिर्फ नोटेशन दे रहे होते हैं, तो अदरवाइज़ इसका मतलब है कि दो बंडल्स हैं हमारे पास, वो बंडल ए और बी भी हो सकता है, वो बंडल एक्स और वाई भी हो सकता है, वो सी और डी भी हो सकता है। और यहाँ पे हम उसको ले रहे हैं कि एक बंडल एक्स प्राइम है, दूसरा बंडल एक्स डबल प्राइम है। तो इसमें अगर हम देखें कंप्लीटनेस में तो या ये वाला बंडल दूसरे बंडल पर प्रेफर्ड होगा, या एक्स डबल प्राइम का बंडल इस बंडल पर प्रेफर्ड होगा, या इन दोनों के दरमियान कंज्यूमर इनडिफरेंट होगा। तो ये वो कंप्लीट फॉर्म हमारे पास उसकी प्रेफरेंस की आएगी कि वो प्रेफरेंस वाज़ेह और कंप्लीट फॉर्म में हो, वो इन बिटवीन वाली कोई शक्लें हमारे सामने नहीं आनी चाहिए। और उसके लिए कंज्यूमर अपनी प्रेफरेंस को प्रॉपरली एक्सप्रेस कर सकता है, और अगर वो एक्सप्रेस नहीं करता तो हम उसको Consumer Behaviour की स्टडी के लिए इनकम्प्लीट समझेंगे। तो जो कंज्यूमर को अपनी प्रेफरेंस जब उसने देनी है तो उसके लिए एक बुनियादी फैक्टर है जो उसके पास होना चाहिए कि इस कंजम्पशन बंडल में जो अशिया मौजूद हैं उनके बेसिक फ़ीचर्स क्या हैं, मीन्स क्वांटिटी क्या है, रंग क्या है, टेस्ट क्या हो सकता है, या उसकी वो कीमत के बारे में इंफॉर्मेशन चाहता हो। यही चीज़ अगर आप आजकल देखें तो क्योंकि मार्केट में आप बहुत सी अशिया लेने जाएंगे जो पैकेट की फॉर्म में होंगी, तो आप देखें कि अगर हम एक दलिए का पैकेट ख़रीद रहे हों, वो चाहे दो तीन मुख्तलिफ़ कंपनीज़ का हो, तो उसके ऊपर उसकी मिकदार लिखी जाती है, उसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट तक बताई जाती है, उसमें कितने कैलोरीज़ हैं वो भी बताए जाते हैं, फ़ैट कितनी है, ये तो ये इन्फॉर्मेशन है। तो कंज्यूमर ने चूँकि उन कंजम्पशन बंडल्स को कंपेयर करना है तो कंपेयर करने में कुछ अशिया की ज़ाहरी शक्ल शबाहत हमारे सामने होती है, और अगर उसके डिटेल्ड इंफॉर्मेशन फीचर्स जो हैं कि ये दो सब्जियां ही अगर सामने पड़ी हैं और दोनों एक ही हैं, लेकिन एक ताज़ा है और एक दो दिन पुरानी है, तो ये इंफॉर्मेशन कंज्यूमर के पास मौजूद होगी तो वो प्रेफर करेगा कि जो ताज़ा है मैंने इसको लेना है तो उसकी कीमत ज़्यादा है, या वो जो कम कीमत वाली अगर वो प्रेफर कर रहा है तो ये इन्फॉर्मेशन भी उसके पास मौजूद हो। तो कंप्लीटनेस में सिर्फ़ और सिर्फ फीचर्स के साथ साथ ये इन्फॉर्मेशन भी अगर हम देखें तो ये उसके साथ मौजूद होनी चाहिए, और ये कि उसकी प्रेफरेंस में कहीं पे भी कोई गैप या एम्बिगुटी नहीं होनी चाहिए, या अदर वर्ड में हम कहते हैं कि उस इंफॉर्मेशन में कोई होल नहीं होना चाहिए। इसी तरीके से जब हम कंप्लीटनेस के हवाले से आगे जाएं तो उसने अगर एक बंडल को प्रेफर कर लिया है तो ये उसकी प्रेफरेंस एक्सप्रेस हो गई, तो हम उसको कहेंगे कि ये उसका प्रेफर्ड या बेटर सेट है जिसको उसने कर लिया है। और अगर वो दो के दरमियान पे तरजीह किसी को नहीं दे पा रहा तो हम ये कहेंगे कि ये दोनों के बंडल में वो इंडिफरेंस सेट हमारे पास बन जाता है। और उसी तरीके से जिसको वो सिलेक्ट नहीं कर रहा वो अगर हम कहें तो हम कहेंगे ये उसका वर्स सेट कहलाता है। और अब यहाँ पे वर्स सेट से मुराद ये नहीं है कि ये कंजम्पशन बंडल इसको हम बैड काउंट करेंगे या वर्स काउंट करेंगे, ये सिर्फ प्रेफरेंस के हवाले से कहेंगे कि चूंकि एक को दूसरे पर तरजीह दी गई तो जिसको कम तरजीह मिली या जो तरजीह में रिजेक्ट हो गया तो एक्चुअली उसके फीचर्स बैड नहीं हैं, लेकिन अकॉर्डिंग टू द प्रेफरेंसेस वो वर्स के क्राइटेरिया में चला गया या बैड के क्राइटेरिया में, और जो सिलेक्टेड में आ गया वो हमारा बेटर या सिलेक्टेड हो। Thank you.